आज हम बनाएँगे काली चना की फूली फूली मसाला पूरी, जो कि बहुत ही खस्ता और बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं, जिसमें आपको दाल, पूरी और कचौड़ी दोनों का भी स्वाद मिलेगा। और इसे आप बिना किसी सब्ज़ी, दही, चटनी, अचार के साथ भी खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये रेसिपी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा वीडियोस वगैरह अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। चलते हैं रेसिपी कैसे बनाते हैं देखते हैं। काली चना की मसाला पूरी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने काली चना को इसको पूरी रात भिगो के रख दिया था और ये अच्छे से फूल गया है। आप देखिए यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार ले लिया, इस जार के अंदर हम इस चना को डाल देंगे। चने के अंदर अभी जाएगा यहाँ पर एक प्याज को इस तरह से चार पीस करके मैंने काट लिया। यहाँ पे एक इंच अदरक की टुकड़ा, साथ ही साथ जाएगा यहाँ पे तीन चार लहसुन की कलियाँ, अभी जाएगा यहाँ पर दो हरी मिर्च। इन सब का हम एक अच्छे से पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पर पानी डालने का ज़रूरत नहीं है, प्याज का मसर से ये अच्छे से पेस्ट तैयार हो जाएगा। अब इस पेस्ट को हम एक बोल में निकाल दिया है। आप चाहे इस चने के अंदर थोड़ा सा पानी डाल के भी पीस सकते हो। अब डालेंगे यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक। अभी जाएगा यहाँ पर कुछ हल्का फुल्का मसाला। यहाँ पर एक चौथाई चम्मच के करीब मैंने हल्दी डाल दिया है। इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच यहाँ पर गरम मसाला पाउडर और आधा छोटा चम्मच यहाँ पर ज़ीरा पाउडर। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है अजवाइन। अजवाइन को इस तरह से हाथ की मदद से हम मसल के डालेंगे। अजवाइन से काफ़ी बढ़िया टेस्ट देते हैं। अभी डालूँगी यहाँ पे सफ़ेद तिल। अब जाएगा यहाँ पर कसूरी मेथी। अब इन सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डाल के इन सारे चीज़ों को फिर से हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जाएगा यहाँ पर एक छोटी चम्मच तेल। तेल डाल के फिर से मिक्स करेंगे अच्छे से। अब हम लेंगे यहाँ पर एक कप करीब मैदा। आप चाहे यहाँ पर गेहूं के आटा से भी बना सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर मैदा से भी बनाऊँ। आप देखो धीरे धीरे डाल के हम इस तरह से एक डो की तरह हम बना लेंगे। जैसे हम लोग रोटी या पराठा के लिए डो तैयार करते हैं ना, सेम ऐसे ही तैयार करने का। देखिए यहाँ पर डो बन के तैयार हो गए हैं। इसको हम 10 मिनट के लिए रख देंगे। इसमें हम पानी नहीं डालने का, चने की पेस्ट से ही आटा गूँथना है। 10 मिनट हो गया है और ये अच्छे से सेट हो गई है। अब इसमें से हम लई तोड़ लेंगे बड़ा सा एक। लई में हम थोड़ा सा तेल लगा दिया है। अब हम बेल लेंगे अच्छे से, जैसे हम लोग रोटी के लिए पतला सा तैयार करते सेम वैसे ही तेल लगाने से वो चिपकेगा नहीं। आप इस तरह का एक कटोरी या ग्लास कोई भी सामान ले सकते हो पूरिया का शेप देने के लिए। इसे पूरी बनाओगे तो दिखने में अच्छा लगेगा, सब का एक साइज़ में भी बनेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। देखो मैंने बना लिया।
अब यहाँ पर एक लोई को मैंने मैदा में कूट कर लिया है, अच्छे से बेल लिया है। अब चाहे मैदा या तेल दोनों में से भी बना सकते हो ताकि वो नीचे चिपकेगा नहीं है। देखो यहाँ पर सारे को सारे मैंने पूरिया को अच्छे से तैयार कर लिया है। अब चलते इसको फ्राई करते हैं। इनको तलने के लिए तेल हम अच्छे से गर्म कर लिया है। आप देखो एक एक करके हम दो तीन एक साथ में पूरिया डाल देंगे। डाल के हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जैसे हम लोग तेल में डालेंगे वो अपने आप फूल के आ जाएगा ऊपर। बहुत ही ये फूली फूली बनते हैं ये पूरी। देख सकते हो आप लोग कितना अच्छे से ये फूल रहे। और ये कच्ची चने का पूरिया है, इसको मीडियम फ्लेम तक हम कुछ देर तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि वो अच्छे से पक जाए। आप देख सकते हो कितना अच्छे से ये पूरी बन के तैयार हो गया है, कितना अच्छे से ये फूलते ये पूरी। इस तरह से ये पूरिया खस्ता खरारी बनते हैं और देर तक फूली फूली रहते हैं। बस ये लीजिए, काली चना का यहाँ पर खस्ता खरारा पूरिया बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। ये पूरी अब ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर या तो किसी पार्टी में भी ले सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये पूरी और काफ़ी देर तक फूली फूली रहते हैं। या जब कोई घर में सब्जी नहीं है तो आप इसको कम टाइम में, कम सामान में बनाकर तैयार करके चाय के साथ भी खा सकते हो। बहुत टेस्टी है ये रेसिपी और कम टाइम में बनके तैयार हो जाते हैं। ये आज का इस वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो आज का इस वीडियो यहाँ पर इन कर रहा हूँ। फिर मिलते हैं एक नई कोई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।